डियर स्टूडेंट्स, आज हम देख रहे हैं बायोलॉजी का सॉल्यूशन। बायोलॉजी का जो पेपर हुआ है आपका 2023 का, इसके कंप्लीट सॉल्यूशन की हम बात करने वाले हैं। यहाँ पे A to Z complete solutions को डिस्कस करेंगे। बहुत सारे बच्चों ने व्हाट्सएप पे मैसेज किया कि सर हमें जो सॉल्यूशन पीडीएफ है ये इसकी ज़रूरत है, इसकी रिक्वायरमेंट है। तो हमने अपने कलीग से बात की और सभी जगह से बात करने के बाद हमने डिसाइड किया कि सॉल्यूशन का पीडीएफ जो है आपको फिफ्टी रुपीज़ ईच सब्जेक्ट का मिल जाएगा। जो आप वीडियो देख रहे हैं 2023 का और 2022 का जो वीडियोस अवेलेबल है उनके सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। जो सॉल्यूशंस बन रहे हैं उनके भी आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। आप जो है जी पे या गूगल पे जो कि कहते हैं हम, और फ़ोन पे, इस पे आप जो है फिफ्टी रुपीज़ पर सब्जेक्ट जो भी आपको चाहिए उसके लिए पेमेंट कर सकते हैं। इस मोबाइल नंबर पे आपको पेमेंट करना होगा। यही व्हाट्सएप नंबर है जिसका आपको यूज़ करना है। जब आप पेमेंट कर देंगे तो उसका स्क्रीनशॉट भेज देंगे व्हाट्सएप नंबर पे। यही व्हाट्सएप नंबर है। इस नंबर पे जैसे ही आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे विद इन वन मिनट आपके पास में पीडीएफ जो है फुल सॉल्यूशन के साथ आपको मिल जाएगी। तो कंप्लीट सॉल्यूशंस के लिए पीडीएफ जो है वो फिफ्टी रुपीज़ ईच सब्जेक्ट आपके लिए अवेलेबल है। बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स जो भी हम सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड कर रहे हैं कंप्लीट सॉल्यूशंस, जैसे कि आप देख सकते हैं हमने अभी आपका 2023 का केमिस्ट्री का सॉल्यूशन प्रोवाइड किया था, इसकी भी पीडीएफ जो है हम आपको दे देंगे फुल सॉल्यूशन के साथ में। इसको अगर आप लेना चाहें तो इसके लिए भी आप पेमेंट ईच सब्जेक्ट फिफ्टी रुपीज़, और आप चाहें फिजिक्स 2023 का कंप्लीट सॉल्यूशन फुल सॉल्यूशन लेना चाहें तो भी आप सेम अमाउंट पे करेंगे और स्क्रीनशॉट जो है व्हाट्सएप नंबर जो अभी आपको दिखाया गया था वहाँ पे आप सेंड कर सकते हैं। तो ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आप पेमेंट के लिए जो है इसको यूज़ कर सकते हैं एंड then आप जो है स्क्रीनशॉट इस पर भेज सकते हैं। बायोलॉजी के सॉल्यूशन की बात करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पेज से और फर्स्ट क्वेश्चन से। इसके बाद हमारे जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे उनको आपको ध्यान से पढ़ना है और सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। सेक्शन ए की बात करें, टेन मार्क्स आपको दे के जाएगा सेक्शन ए। और सेक्शन ए में पहला क्वेश्चन जो पूछा गया आपसे, हिस्टोन्स आर रिच इन, तो हिस्टोन्स किस में रिच होते हैं आपको बताना है, किसमें समृद्ध होते हैं, क्या इनके अंदर ज़्यादा होता है। तो हिस्टोन्स में जो है लाइसिन एंड आर्जिनिन, ये दोनों ही जो है आपके क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा रिच होते हैं हिस्टोन्स में। यहाँ पे ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पूछा गया आपसे how many mitotic divisions take place during the formation of a female gametophyte from a functional megaspore. तो कितने होते हैं भैया? आंसर हो जाएगा सर थ्री होते हैं। यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, Which of the following is the only gaseous plant growth regulator. तो कौन सा है गैसियस प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर, आपको इनमें से बताना है। निम्न में से ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा इथाइलिन, ठीक है, तो सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं, the pH of nutrient medium for plant tissue culture is in the range of, कितने रेंज के अंदर पीएच होता है न्यूट्रिएंट मीडियम प्लांट्स के लिए, टिश्यूज़ के लिए, कल्चर के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा, ये जो पीएच का जो रेंज होता है ये टू टू फोर पॉइंट टू होता है, टू टू फोर पॉइंट टू, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया Rivet Popper hypothesis is an analogy to explain the significance of, किसके सिग्निफिकेंस को एक्सप्लेन करता है ये हाइपोथेसिस? तो यहाँ पे आ जाएगा आपका आंसर, ये करता है बायोडाइवर्सिटी को, ठीक है, तो यहाँ पर जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following groups shows Z W Z Z type of sex determination. तो ये आपको पता ही है कि सारे के सारे बर्ड्स में होते हैं जेड टाइप्स और डब्ल्यू टाइप्स, और ये किस में शो करता है, अगर आपने ध्यान से पढ़ा है ये ग्रुप जो है किस में आता है, तो ये ग्रुप जो लाई करता है वो ग्रुप है हमारा पिजन में, पैरट में एंड स्पैरो में, ठीक है, तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा आपका सिक्स्थ क्वेश्चन का। तो एक एक नंबर के सारे क्वेश्चन से सिक्स क्वेश्चन करने के बाद आपको छः नंबर मिल गए। चलिए सेवन्थ क्वेश्चन को देखते हैं। अब यहाँ पर आपसे पूछा गया है इन हैमबर्ग्स फिनोमिना, हैमबर्ग्स फिनोमिना में क्या होता है, कौन सा डिफ्यूज़न होता है, किस टाइप का डिफ्यूज़न होता है। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा हैमबर्ग्स फिनोमिना के अंदर हमारा जो है क्लोरीन माइनस चार्ज डिफ्यूज हो जाता है आरबीसीज में, chlorine chlorine minus charge diffuse in RBCs. तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट क्या है आपका, calcium and phosphate ions are balanced between blood and other tissues by, किसके द्वारा कैल्शियम एंड फॉस्फेट आयंस जो है बैलेंस होते हैं ब्लड टिश्यूज और ब्लड के अंदर एंड अदर टिश्यूज में। तो यहाँ पे हमारा आंसर जो होगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा कॉपिल्स हार्मोन एंड कैल्सिटोनिन। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एट्थ क्वेश्चन की बात करते हैं।
एट्थ क्वेश्चन हो गया। नाइन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। यहाँ पे चार स्टेटमेंट है, एक स्टेटमेंट आपका गलत है और वो स्टेटमेंट कौन सा इनकरेक्ट है हमें वही बताना है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेटमेंट है, in a palisade cell TP is zero, बिल्कुल सही है स्टेटमेंट, हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। यहाँ पे ध्यान देना है कि हमसे पूछा गया है इनकरेक्ट, तो हम करेक्ट वाला टिक नहीं करेंगे। In a turgid cell TPD is zero, ये भी सही है। In a fully turgid cell TP is equals to OP, ये भी सही है। डी देखते हैं, water potential of pure water is negative, ये स्टेटमेंट जो है गलत है, तो डी ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। टेंथ क्वेश्चन देखते हैं, एमसीक्यू का अंतिम प्रश्न, इसके बाद आएंगे हम नेक्स्ट जो क्वेश्चन हैं उनकी बात करेंगे। Which of the following is a hormone releasing contraceptive, कौन सा ऐसा है हार्मोन रिलीज करने के लिए कॉन्ट्रासेप्टिव यूज़ किया जाता है, वो कौन सा है? तो यहाँ पर जो हो जाएगा सही आंसर ये होगा हमारा L N G twenty. L N G twenty जो है हार्मोन रिलीजिंग कॉन्ट्रासेप्टिव माना जाता है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टू पे मूव करते हैं और यहाँ पे जो है answer the following questions. Eight marks के क्वेश्चंस हैं आपके और एट के एट करने होंगे क्योंकि इसमें ऑप्शंस नहीं दिए हैं। जहाँ पर ऑप्शंस देगा मैं बताऊंगा किस तरह का। तो एट मार्क्स के आपके क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। इसमें पूछेगा which disease is caused by H P V, तो कौन सा डिजीज होता है एच पी वी से? तो यस, बिल्कुल आपने सही समझा है, कैंसर। कैंसर डिजीज जो है एच पी वी से होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछेगा which device is used to clean both dust and gases from polluted air. तो कौन सा डिवाइस यूज करते हैं, उस डिवाइस का नाम आपसे पूछा गया है, उसको बोलते हैं एग्जॉस्ट गैस स्क्रबर। हम इसको बोलते हैं एग्जॉस्ट गैस स्क्रबर, ये हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप डबल भी कर लेना या फिर मैं कर देता हूं आपके लिए, पर स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है आपको, ध्यान रखना है। कभी भी स्पेलिंग मिस्टेक से क्या होता है, जनरली वैसे नहीं कटते हैं बड़े क्लासेस में नंबर, फिर भी हमें ध्यान रखना है। यहाँ पे डबल भी आएगा। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, mention the name of sterile animal produced by intergenic hybridization. तो यहाँ पे कौन सा है वो नेम आपको बताना है। तो म्यूल जो है वो है स्टाइल एनिमल, ठीक है, म्यूल। तो यहाँ पे हम जो बोल देंगे M U L E, right. Next जो क्वेश्चन है इसमें पूछा है give the name of first transgenic plant. First transgenic plant जो था उसका नाम था टबैको, आपको याद भी होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि child has low B M R, body जो मास इंडेक्स है, इसमें बी एम आर क्या होता है आपका, बॉडी मास इंडेक्स ही होता है। तो यहाँ पर देखिए ये पूछा क्या गया है, बस इसको हमें बताना है सीधा सीधा। ये child has low B M R, delayed puberty and mental retardation, identify the disease. तो कौन सा होगा ये डिजीज? हमारा आंसर क्या होगा? क्रेटिनिज्म। यहाँ लिख देते हैं क्रेटिनिज्म, ठीक है। इसमें क्या होता है हमारा, जो भी हमारी एबनॉर्मल मेंटल और फिजिकल डेवलपमेंट है ना, वो प्रॉब्लम होती है, कंडीशन होती है इसकी। यहाँ पर जो नेक्स्ट है इसमें एक चार्ट दिया गया, identify A in the given graph of population growth. आपको इसमें ए बताना है इस पॉपुलेशन ग्रोथ में। आपको पता है इसके नीचे जो है लेग फेज होता है, ये रहा लेग फेज, और जो टॉप में होता है वो कौन सा फेज होता है, <coughs> तो इसको हम बोलते हैं स्टेशनरी फेज, राइट। ये होता है हमारा स्टेशनरी फेज। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। इसमें आठवां जो क्वेश्चन, सातवां जो क्वेश्चन है, अभी हमारे को जो भी क्वेश्चन हैं ये सभी को सॉल्व कर रहे हैं। हमारे को देखो आठ नंबर मिल रहे हैं, यानी कि एक एक नंबर के क्वेश्चन हैं, आठ क्वेश्चन हैं, एक एक नंबर दे रहा है हमको। अब यहाँ पे जो सातवां क्वेश्चन है इसको सॉल्व करते हैं। देखिए एब्सिशन जो है premature fall of flowers, fruits and leaves होता है, ये यहाँ पे बता दिया इसने। अब appearance of green and non green patches on leave, ये क्या होता है, तो इसको बोलते हैं हम मोटिंग, याद आ गया होगा, तो क्या बोलते हैं हम मोटिंग। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं इसका answer, right, mottling, sorry spelling mistake हो गई।
ठीक है, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं। आठवां question, give an example of plant having both kidney and dumbbell bell shape guard cell in stomata. वो कौन सा होता है भाई? वो साइप्रस होता है। ठीक है, क्या होता है? वो साइप्रस होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे हमारे को आठ नंबर मिल गए। अब जो क्वेश्चन है यहाँ पर सेक्शन बी जो स्टार्ट हो रहा है आपका, इसमें देखिए आपको एट करने हैं कोई भी क्वेश्चन, ये ध्यान रखना, एट करना है कोई भी क्वेश्चन। तो एट क्वेश्चन कोई भी करेंगे उसके आंसर हमें मिलेंगे, और उसके आपको एट का मतलब है सोलह मार्क्स मिलेंगे, यानी एट क्वेश्चन करोगे तो आपको ईच क्वेश्चन के टू मार्क्स मिल रहे हैं, इसका मतलब आपको फिर सोलह मार्क्स मिल रहे हैं। ठीक है, आपके पास जो जनरली है यहाँ पर थ्री से लेकर थ्री फोर फाइव, देन आपका six question, seventh question, eighth question, ninth question, ठीक है, टेंथ क्वेश्चन, इलेवेंथ क्वेश्चन, ये और ट्वेल्थ क्वेश्चन, इवन फोर्टीन क्वेश्चन तक, fourteen question, three to fourteen question जो है आपको दिए जाएंगे। थ्री से फोर्टीन क्वेश्चन तक इसमें रहेंगे, जिसमें से आपको केवल एट करने होंगे, ये ध्यान रखना। ठीक है, सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछा गया इसकी बात करते हैं, डिफाइन द टर्म्स. यहाँ पे ग्रोस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को हमें डिफाइन करना है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को डिफाइन करना है। ग्रोस, देखो डेफिनेशन लिखा है, इसको पढ़ के आपका समय मेरा समय निकालने से अच्छा है फटाफट मैं आपको समझा देता हूँ कि ग्रोस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को हम कैसे डिफाइन करें। Gross primary primary productivity of an ecosystem is the rate of production of organic matter during photosynthesis. ठीक है, तो ये हो गया इसका डेफिनेशन। एक नंबर यहाँ मिलेगा और एक नंबर इसमें मिलेगा नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में। Gross primary productivity minus respiratory losses जो होते हैं, ठीक है ना, जो भी हम आर को माइनस कर देते हैं ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में, तो वो क्या कहलाता है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, एनपीपी, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, ये कहलाता है। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन ये हो जाएगा आंसर और सेकंड वाले का आंसर ये हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए, draw a neat diagram of thyroid gland and label thyroid follicle, follicular cell and blood capillaries. तो ये आपको डायग्राम बनाना होगा इसके लिए। ठीक है, तो ये इसका थायराइड ग्लैंड का पूरा का पूरा सेल आपको सब कुछ दिखा देना है, जो जो चीज़ें पूछी जा रही हैं इसमें, जो भी चीज़ें पूछी जा रही हैं आपको सारे के सारे मेंशन करने होंगे। नेक्स्ट जो पार्ट है यहाँ पर, इसमें पूछा गया आपसे गिव रीजन।
यहाँ पे आपको रीज़न देना है। A B A is also known as anti transpirant और explain the role of chlorophyllase enzyme in banana. ठीक है, दोनों को आपको जो है रीज़न देने हैं। रीज़न दोगे, देखो आठ क्वेश्चन ही करने हैं आपको, चौदह तक क्वेश्चंस मिलेंगे, तीन से चौदह तक, उसमें से कोई भी जो आपको अच्छा लगता है आठ। आपका लेंदी पेपर नहीं बनता है, छोटा पेपर बनता है, छोटे छोटे आंसर्स लिखने होते हैं जो कि आप सोल्यूशन में देख रहे हैं। तो इस तरह के छोटे छोटे क्वेश्चंस बायोलॉजी के आते हैं। बायोलॉजी का पेपर बहुत ईजी बनाया जाता है। बस ये है कि आपको आंसर्स याद हो, लिखने का तरीका याद हो तो कोई इशू नहीं होगी। सबसे पहले अगर मैं बात करूं ए पार्ट की, तो ए बी ए क्यों जो है ऑल्सो नॉन या जाना जाता है एंटी ट्रांसपेरेंट के नाम से भी, तो आपको बताना है ये चीज़। तो A B A can use efflux of K plus ion from the guard cell and result in closure of stomata. The closing of stomata diminishes, diminishes मतलब क्या हो जाती है, कम हो जाती है, छोटी हो जाती है, द रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन। तो ट्रा स्टोमाटा में जब क्लोजिंग डिमिनिशेस कर देती है किसके, रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन को, तो इट ऑल्सो या known as an anti transpirant. ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा। इसका second part, explain role of chlorophyllase enzyme in banana. तो क्लोरोफिलेज एंजाइम बनाना का जो है रोल आपको बता देना है। क्या होता है ये, ये क्या करता है, enzyme causes degreening effect in banana. ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो पार्ट है उसकी बात करते हैं। जो विद्यार्थी थोड़ा लेट जुड़े हैं उनको मैं बता दूं, आपके सॉल्यूशंस दिए जा रहे हैं पीडीएफ फॉर्म में। फिजिक्स आप ले सकते हैं 2023 का कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ में। अगर आप केमिस्ट्री लेना चाहते हैं तो 2023 का केमिस्ट्री भी ले सकते हैं, और बायोलॉजी आप देख रहे हैं, बायोलॉजी भी आप ले सकते हैं। तो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कौन सा लेना चाहेंगे। 2022 का भी आप ले सकते हैं, जो हमने वीडियो सॉल्व कर दिए हैं वो। और आपका पर सब्जेक्ट जो है वो फिफ्टी रुपीज़ चार्ज रहेगा। गूगल पे या फ़ोन पे आप कर सकते हैं। नंबर मैंने बिल्कुल वीडियो के स्टार्टिंग में बता दिया है, फिर भी मैं आपको यहाँ पे नंबर एक बार और बता देता हूँ। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है, eight four six nine zero double two five six eight. एक बात ध्यान रहे कि इस नंबर का आप जो है कोई भी एक्सेस मैसेज ना करें, इमीडिएटली आपका नंबर जो है एक्सेस मैसेज, क्योंकि इसमें डाला हुआ है एंटी सेफ्टी लॉक, तो यहाँ पर जैसे ही आप कोई extra message welcome, good evening, good afternoon इस तरह के मैसेज करते हैं तो आपका जो है ब्लॉक हो जाता है। आप डायरेक्ट जो है आपको बताया जा रहा है कि अगर आप कोई भी पीडीएफ जो हमारे वीडियो के माध्यम से ले रहे हैं उसको लेने के लिए आपको फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना होगा, चाहे आप जी पे कर दें या फिर आप फ़ोन पे कर सकते हैं।
तो दोनों ही मीडियम आपके पास अवेलेबल है। और यहाँ पर जो है आप इसको पेमेंट के बाद में इस नंबर पे आप जो है स्क्रीनशॉट सेंड कर देंगे, स्क्रीनशॉट आप सेंड कर देंगे और आप अपना सब्जेक्ट लिख देंगे कि आपको कौन से सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है। तो वो सब्जेक्ट का जो पीडीएफ जो आप वीडियो देख रहे हैं उसी का मिलेगा। जब तक वीडियो नहीं बनेगा उसका पीडीएफ आपको नहीं दिया जाएगा। जैसे कि अभी मैंने बताया 2023 का आप बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री ले सकते हैं। 2023 के और भी सॉल्यूशंस बनाए जा रहे हैं, तो जो भी वीडियोस अवेलेबल होंगे उनके सॉल्यूशंस आप ले सकते हैं। 2022 का आप बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री जो भी वीडियोस आपने देखे हैं उनके सॉल्यूशंस ले सकते हैं। तो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपने कौन से वीडियोस देखे हैं। जो वीडियोस अवेलेबल हैं 2022 के, 2023 के, उनके सॉल्यूशंस आप कंप्लीट ले सकते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो के माध्यम से सॉल्यूशंस देख रहे हैं। यहाँ पे जो है आपको दिया गया है एक चार्ट, और इस चार्ट को जो है आपको कंप्लीट कर देना है और कुछ नहीं है, इस चार्ट को आपको कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे जो चार्ट है इसको कंप्लीट करने के लिए हमें इसको जहाँ जहाँ पे क्वेश्चन ट्रेड मार्क लगा हुआ है उसको हमें सॉल्व कर देना है, ठीक है। तो हमारा आंसर जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए इसको देखते हैं अब इस क्वेश्चन के आंसर को। यहाँ पे सिक्स नंबर जो क्वेश्चन पूछा है इसमें हमारा जो है आंसर क्या बनेगा यही हमें बस बताना है और कुछ नहीं करना है। सबसे पहले देखिए डिसऑर्डर या डिजीज़ आपको यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। साइड साइड में आपको रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन्स दिए गए हैं। तो भैया यहाँ पर जो पहला आपका है एरिथ्रोप्रोटीन जो है आपका, इसकी वजह से कौन सा डिसीजर या डिसीज हो सकता है, तो इससे होता है हमारा एनीमिया, ठीक है। तो इसका नाम यहाँ पे आ जाएगा, क्लियर हुआ। तो यहाँ पे हम लिख देंगे इसका नाम एनीमिया, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं इसको ए एन ई आएगा, A N A A N A E N A Mia, M I A, ठीक है। अब देखिए अस्थमा है तो इसका रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन कौन सा होगा अस्थमा का, तो वो होता है इंटरल्यूकिन वन रेस्टर, ठीक है। तो हम लिख देते हैं यहाँ पर इंटर, ठीक है। इसी के साथ हमारा ल्यूकिन आ जाएगा, इंटर एल ई यू, ठीक है, के आई एन, ठीक है, फिर डैश वन डैश वन, और इसके आगे एक और आएगा वर्ड, ये क्वेश्चन मार्क नहीं हटा रहा हूँ मैं, रिसेप्टर, ठीक है। इंटरल्यूकिन वन रिसेप्टर, ये रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन होगा, अगर ये नहीं है तो डिसऑर्डर क्या हो जाता है आपका, अस्थमा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए फिर से आपको डिसऑर्डर बताना है, टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर, तो इससे हमारा क्या होते हैं, ब्लड क्लॉट्स की प्रॉब्लम, ब्लड क्लॉट्स, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें देख लेते हैं हम, एम्फिसीमा, तो इसमें रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन जो आता है वो आता है अल्फा वन, अल्फा वन, ठीक है, डैश एंटी ट्राइप्सिन, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। डिफाइन इम्बिशन और explain how imbibition help root hairs in absorption of water, ठीक है। तो ये दोनों को हमें डिफाइन करना है। फर्स्ट डिफाइन डेफिनेशन जो है हम दे सकते हैं कुछ इस तरह से, ध्यान रखना है आपको हर चीज़ का। अब यहाँ पर आप फर्स्ट का डेफिनेशन इस तरह से लिखेंगे, इम्बिबिशन क्या होता है ये आपको बताना है, इसमें क्या हो जाता है आपका स्वेलिंग अप हो जाता है ना। और जो दूसरा explain how imbibition helps root hair in absorption of water, तो कैसे हेल्प करता है अब एब्जॉर्ब करने के लिए वाटर को, तो ये आपको बताना है। तो इसके आंसर को आप इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन उसकी बात करते हैं, draw a neat diagram of conductive system of human heart and label A V node, bundle of His and Purkinje fibres. तो ये आपको बताना है, इस तरह का ये डायग्राम बनेगा। आप डायग्राम में थोड़ा बहुत कम कर सकते हो नाम जो आपको याद नहीं रहता, लेकिन जो नाम यहाँ पे दिए जाते हैं उनको तो आपको शो करना ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं। नाइन्थ नंबर में आपसे पूछा गया है अंतर बताना है, ठीक है, और इस अंतर को जो है reference to staining property and activity के हिसाब से बताना है। तो यहाँ पर देखिए डिफरेंसेस को टेबुलर फॉर्म में लिख देंगे, सबसे बेस्ट रहता है ये। क्लियर हुआ? ये नाइन्थ नंबर हो गया आपका। टेंथ नंबर की बात करते हैं। यहाँ पर जो है मिसिंग जो आपके हैं, इन मिसिंग क्वेश्चंस के आंसर आपको देने हैं कि इसमें क्या क्या मिस है, ठीक है। Energy regarding energy flow in a ecosystem rewrite करना है। इकोसिस्टम में जो एनर्जी फ्लो है वो किधर से किधर होता है।
तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये हर्बीवोर्स कौन से होते हैं, तो ये होते हैं हमारे प्राइमरी कंज्यूमर्स, प्राइमरी कंज्यूमर्स। अच्छा, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स जो हैं वो कौन होते हैं, तो हमारे वो होते हैं ग्रास, ठीक है, और हम बता सकते हैं प्लांट्स, ट्रीज, ट्रीज। अच्छा, मैन एंड लायन किस में आते हैं, ये हमारे टाइटरी कंज्यूमर्स में आते हैं, ठीक है। अब जो नेक्स्ट आपसे इसमें बचा हुआ है सेकेंडरी कंज्यूमर्स में कौन आते हैं, तो इसमें आते हैं आपके बर्ड एंड फिशेस, फिश है, बर्ड्स हैं, ये आपके सेकेंडरी कंज्यूमर्स में आ जाते हैं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, इसमें क्या पूछा गया है ये देखते हैं। व्हाट इज बायोफोर्टिफिकेशन और mention example each of fortification with the reference to. तो इसके एग्जाम्पल्स तो दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इनके एग्जाम्पल्स जो है फर्स्ट ए का पार्ट फर्स्ट देना, बी का फर्स्ट का एग्जाम्पल देना है और बी का ही सेकंड का एग्जाम्पल देना है। तो यहाँ पे बायोफोर्टिफिकेशन क्या होता है इसके बारे में अगर हमें लिखना होगा तो इसका आंसर कुछ इस तरह से हम लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे बायोफोर्टिफिकेशन का आंसर इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। और जो है यहाँ पर देखिए mention one example each of the fortification with reference to amino acid content and vitamin C content. अगर हम बात करें एग्जाम्पल्स के हिसाब से तो पहला फोर्टिफाइड मेज हो जाएगा और दूसरा विटामिन सी इनरिच्ड जो है बिटर गर्ड हो जाएगा। तो दोनों के आंसर्स हम लिख सकते हैं, तो इस आंसर को हम इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। एग्जाम्पल ऑफ बायोफोर्टिफिकेशन, फर्स्ट जो है हमारे से पूछा गया है अमीनो एसिड कंटेंट और vitamin C content. Amino acid में फोर्टिफाइड मेज और vitamin C enriched bitter curd, ये हो जाएगा। टमाटोज भी आ जाते हैं इसमें। अब differentiate between X chromosome Y chromosome with reference to length of non homologous regions type as per position of centrosome. तो यहाँ पर देखो सेंट्रोमियर के हिसाब से बता देंगे और दोनों को क्या है हम टेबुलर फॉर्म में एक्सप्लेन कर देते हैं क्योंकि ये जो है जिस हिसाब से पूछा गया इस हिसाब से बताएंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, डिफाइन द टर्म्स, जिसमें जेनेटिक ड्रिफ्ट है आपका और होमोलोगस ऑर्गन है। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, टेंथ में भी पूछा जाता है ये। तो सबसे पहले हम बता देते हैं इसमें जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होती है। जेनेटिक ड्रिफ्ट के बारे में होमोलोगस ऑर्गन्स क्या होते हैं इसको हम बता देंगे। तो यहाँ पर जो है इसका आंसर हम लिख देंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपका what is ex situ conservation. Ex situ और इन सिटू जो हमेशा ही पूछा जाता है, ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका आंसर जो हम लिखेंगे तो कुछ इस तरह से लिख देंगे। ये पार्ट का आंसर आप जो है एक्स सी टू के बारे में बता देंगे। और two places where ex situ conservation undertaken, वो दो प्लेसेस कौन कौन से हो सकते हैं ये आपको बताना है। तो वो हो जाएगा आपका जियोलॉजिकल पार्क्स और बॉटनिकल गार्डन्स जो होते हैं ये एक्स सी टू कंजर्वेशन के लिए जो है चुने जाते हैं। तो यहाँ तक हमने कर लिए चौदह क्वेश्चन। तीन से चौदह तक में केवल आठ ही करने थे। इन आठ को करने के बाद आपको जो है सोलह नंबर मिलते, कोई भी आठ करने थे आपकी मर्जी से, जो आपको ईजी लगता है। अब जो नेक्स्ट पार्ट है इसकी बात करते हैं, डिफाइन करना है इनकम्प्लीट डोमिनेंस को। और फिर यहाँ पर दिया गया है question, if red flowers Mirabilis jalapa plant is crossed with a white flowered plant, what will be the phenotype ratio in F two generation, show it by the chart. Chart बना देना है, वही चार्ट जो आपने दसवीं में पढ़ा था, कुछ खास नहीं है, बस यहाँ पे केवल आपको चेंज कर दिया नाम। तो सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे इनकम्प्लीट डोमिनेंस को। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस क्या होता है इसकी डेफिनेशन आनी चाहिए। और यहाँ पे भी आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, चीज़ क्या है कि यहाँ पे भी आपको एट करने हैं क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपको एट क्वेश्चंस करने हैं, जितने भी क्वेश्चंस मिलेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस मिलते हैं आपको एक्स्ट्रा, तीन से चार क्वेश्चंस मिलते हैं, यानी एट क्वेश्चन जो है आपको करोगे तो ये थ्री मार्क्स देगा आपको पर क्वेश्चन, तो आपको ट्वेंटी फोर मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो एट क्वेश्चंस थ्री मार्क्स के आएंगे, आपको मिलेंगे बारह क्वेश्चंस, उसमें से करने होंगे केवल आठ क्वेश्चंस, ये ध्यान रखना है। बारह से पंद्रह क्वेश्चंस के आसपास मिलते हैं आपको और उनमें से केवल आठ ही आपको करने हैं। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस के बारे में आप इस तरह से डिफाइन कर देंगे। और इसके बाद में जो हम मार्बलिस जल्पा प्लांट का क्रॉस कराएंगे व्हाइट फ्लावर प्लांट से, तो देखो यहाँ पर जो है हमने बता दिया कि फिनोटाइप ऑफ पेरेंट क्या हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर फिनोटाइप ऑफ पेरेंट बता देंगे।
फिनोटाइप में आपने क्या बताया यहाँ पे कि हमने भाई रेड फ्लावर्स लिए हैं, साथ ही साथ वाइट फ्लावर्स लिए हैं। रेड का हम क्रॉस करवा रहे हैं वाइट के साथ में, ठीक है। तो रेड का हम क्रॉस करवा रहे हैं वाइट के साथ में, यहाँ पे समझ में आ गया होगा आपको। अब जीनोटाइप कैसा हो जाएगा, तो रेड फ्लावर्स है तो आर आर कैपिटल आर हो जाएगा, और वाइट फ्लावर्स है तो हम इसको ले लेते हैं स्मॉल आर आर में। यहाँ पे जीनोटाइप हमने ले लिया। अब इस डायग्राम में गैमेट्स जो होंगे वो कैसे हो जाएंगे, तो इनका क्रॉस करवा लेते हैं एक आर से दूसरे छोटे आर का। तो यहाँ पे कैपिटल आर और यहाँ पे स्मॉल आर, तो हमारे को जो मिला वो कैसा मिलेगा, हमारे को मिल रहा है पिंक फ्लावर। यहाँ तक समझ में आ रहा है। अब देखिए एफ वन जनरेशन हमारे को पिंक फ्लावर की मिली है, ये एफ वन जनरेशन है, हमें एफ टू तक जाना है। F one generation pink flower मिला है, तो सेल्फिंग ऑफ एफ वन करेंगे तो स्मॉल आर जो हमारे को पिंक फ्लावर, तो सेल्फ में पॉलिनेशन कराएंगे तो सेल्फ पॉलिनेशन में सेम रहेंगे, तो स्मॉल आर कैपिटल आर और क्रॉस होगा ये स्मॉल आर कैपिटल आर से, यानी कि एक आर बड़ा एक आर छोटा और एक आर बड़ा एक आर छोटा। इसकी टेबुलर फॉर्म हम बना देंगे, एक आर यहाँ पे ले लेंगे, एक आर हमने ये छोटा ले लिया, एक आर ये रहा और एक ये आ रहा। अब क्रॉसिंग करवाएंगे तो क्रॉसिंग बहुत सिंपल सा है, इस आर से अगर इस आर का हम क्रॉसिंग करवाएं, ठीक है, तो आपका दो आर है तो कैपिटल आर आर हो जाएगा, और कैपिटल आर आर जो हमें मिला था स्टार्टिंग में हमने देखा कि वो क्या है, रेड है, ठीक है। फिर इस आर से इस आर का क्रॉस करवाएंगे तो हमारे को यहाँ पे देखो आर आर मिल रहा है, छोटा आर, ये पिंक मिल रहा है क्योंकि हमने देखा था तो आर आर मिल रहा है वो पिंक मिल रहा है, ध्यान रखना। अब ये वाला जो आर है यहाँ से आर कराएंगे तो ये आर पिंक मिलेगा और ये आर स्मॉल और ये आर मिलेगा हमारे को वाइट, जो कि हमने स्टार्टिंग में लिया था स्मॉल आर आर वाइट। तो ये हमारा हो गया आपका एफ टू जनरेशन। ये क्या हुआ हमारा एफ टू जनरेशन हो गया। और फिनोटाइप रेशियो कैसा बन गया, तो यहाँ पे देख सकते हो ये कैपिटल आर एक बार मिला है, ठीक है, लेकिन स्मॉल आर और कैपिटल आर दो बार मिले हैं, तो ये कैपिटल आर आर रेड जो है ये हमारे को एक मिला है, पिंक वाले हमारे को दो मिले हैं तो पिंक वाले दो हो गए, ठीक है, और वाइट वाला एक मिला है तो वाइट वाला एक हो गया। तो इस तरह से ये हमारा चार्ट से कंप्लीट हो गया। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा चार्ट, ठीक है। तो चलिए इसको हम हो गया। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन 16 जो पूछा गया है उसकी बात करते हैं। डिफरेंशिएट करना है आपको सिंपैथेटिक और parasympathetic nervous system with reference to the following. इसमें pre and post ganglionic nerve fibres और इफेक्ट ऑन हार्ट बीट, ये दोनों ही बताने हैं। और बी पोर्शन में पूछा गया रीजंस देना है, all spinal nerves are of mix type, इसका रीजन आपको बता देना है।
सबसे पहले जो हमारे को डिफरेंस बताना है उस डिफरेंस की बात करें तो डिफरेंस में जो है आपको इस तरह से डिफरेंस बता देना है, ठीक है। टेबुलर फॉर्म में बताओगे तो आपका आंसर बेस्ट रहेगा। इसके बाद जो रीज़न देना है spinal nerves are of mix type, तो इसका बी ऑप्शन जो आंसर होगा वो इस तरह से आप लिख दो, ये वाला लिख देना, ठीक है। ध्यान रखना है हर चीज़ का। Spinal nerves are of mix type because they contain both sensory and motor nerve neurons, ठीक है। तो ये हो जाएगा छोटा छोटा आंसर। देखो मैंने बताया था आपको कि आपके पेपर जो है छोटे छोटे ही बनता है, ज़्यादा बड़ा बड़ा घुमाया नहीं जाता आपको। इसके बाद जो है आपको ड्रॉ करना है एक suitable diagram of replication eukaryotic DNA and label any three parts, ठीक है। कोई भी थ्री पार्ट्स को आपको लेबल कर देना है। इसका आंसर आप ये देख सकते हैं, इस तरह का आपका ये बनेगा। कोई भी लेबल कर देना थ्री पार्ट्स जो आपको समझ में आता है यू यूकैरियोटिक डीएनए का। अब यहाँ पर जो है आपसे पूछेगा how many amino acids will be there in polypeptide chain form on the following mRNA. अब ये एमआरएनए में अगर ये पॉलीपेप्टाइड चेन फॉलो होता है या बनता है तो यहाँ पे कितने अमीनो एसिड्स मौजूद हैं आप आराम से काउंट कर सकते हैं। टोटल मिलेंगे आपको चार, तो इसका आंसर हो जाएगा four amino acids are present there, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, describe the steps in breathing. Breathing के स्टेप्स कौन कौन से होते हैं? ब्रीदिंग के टू स्टेप्स होते हैं, ठीक है। तो दोनों स्टेप्स को हम डिफाइन कर देंगे। पहला स्टेप्स जो होता है जिसको इनहेलेशन या इंस्पिरेशन बोलते हैं, ठीक है। और दूसरा जो स्टेप हमारा आ जाएगा वो हो जाता है आपका एक्सहेलेशन, सांस लेना और सांस छोड़ना, एक्सपिरेशन भी जिसको बोलते हैं। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा आपका। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज स्पर्मेटाजेनेसिस, ठीक है, और draw neat and level diagram of spermatogenesis. तो स्पर्मेटाजेनेसिस का जो हमें डायग्राम भी बनाना है और ये होता क्या है इसके बारे में डिफाइन कर देंगे, तो कुछ इस तरह से डिफाइन कर देंगे ए पार्ट में आंसर। इसके बाद जो है इसका डायग्राम बनाना है, तो डायग्राम आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, इस टाइप का रहेगा डायग्राम। तो डायग्राम को याद करना है और अच्छे तरीके से समझ लेना है। बुक से आप रेफर कर सकते हैं चाहे तो डायग्राम को। व्हाट इज कनेक्टिंग लिंक, और फिर बी पार्ट में पूछा गया है which fossil animal is considered as the connecting link between reptile and birds, give any one character of each class found in it. तो आपको दोनों का बता देना है। दोनों का आंसर बिल्कुल सिंपल सिंपल सा है। पहला जो हम बता देंगे कनेक्टिंग लिंक क्या होता है, और दूसरा जो है विच एनिमल कंसीडर्ड, तो इसमें कौन कौन से एनिमल आ जाते हैं, तो भैया हमारे जो कनेक्टिंग लिंक के अलावा जो है आर्कियोफेट्रिक्स जो होते हैं आपके वो आ जाते हैं इसमें। तो यहाँ पर जो है इसका आंसर हम, जिसमें रैप, रेप्टिलियन कैरेक्टर कौन कौन से होते हैं उसका एक एग्जाम्पल जो है हम बता सकते हैं या फिर उसके बारे में बता सकते हैं, और एवियन कैरेक्टर किसके पास होता है इसका भी हम बता सकते हैं। तो ये हो गया इसका आंसर।
इक्कीसवां जो है इसमें टेबल है आपका, complete the following chart regarding population interaction and rewrite. हमें पॉपुलेशन इंट्रैक्शन के हिसाब से जो आपको बताना है। पहला है आपका प्लाज्मोडियम एंड मैन के बीच में जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, तो उसको इंट्रैक्शन को हम बोलते हैं पैरासिटिज्म। ठीक है, आपको याद भी होगा, पढ़ा भी है, टेंथ में भी पढ़ा है आपने ये, तो इसका नाम हो जाएगा पैरासिटिज्म। और इसके अलावा जो दूसरा है लेपर्ड एंड लायन में जो इंट्रैक्शन होता है उसको हम, हम क्या बोलते हैं, कंपटीशन। और इसके अलावा जो है clown fish and sea anemone में जो होता है उसको हम बोलते हैं कॉमेनलिज्म, कॉमेंसलिज्म। ठीक है, अब जो है अगला, what is composition of biogas. Biogas के कंपोजिशन आपको अच्छी तरह से पता है, मिक्सचर ऑफ मैथेन होता है, ठीक है, और उसके अलावा जो है अदर गैसेज इसमें होता है जिसमें सी ओ टू भी होता है, एन टू और एच टू भी होता है। ठीक है, इसके ट्रेसेस भी मिलते हैं आपको, तो ये बता देना है। तो यहाँ पर लिख लीजिए इसके बायोगैस के जो कॉम्पोजिशन होते हैं, इसमें आप परसेंटेज बताएंगे तो बेहतर रहता है। Mention any four benefits of biogas. Four benefits कौन कौन से हो सकते हैं बायोगैस के, वो आप बता सकते हैं। तो ये है आपके फोर बेनिफिट्स ऑफ बायोगैस, इसमें हमने फाइव दे दिए हैं। नेक्स्ट जो पार्ट है, give reason water acts at thermal buffer, और ड्रॉ करना है आपको proportionate diagram of root hair and label mitochondria और न्यूक्लियस एंड वैक्यूल। तो ये आपको इसमें मेंशन करना है डायग्राम के साथ में। डायग्राम छोटा सा है, ये पार्ट आपको बता देना है, क्योंकि वाटर जो है हाई स्पेसिफिक हीट के साथ और हाई हीट ऑफ वेपोराइजेशन होता है और हाई हीट ऑफ फ्यूजन भी होता है, इसलिए जो है ये थर्मल बफर की तरह जो है एक्ट करता है, ये आप बता दोगे। इसके अलावा जो है यहाँ पर डायग्राम जो बनाना है वो कुछ डायग्राम इस तरह से बन जाएगा आपका। लेट फिनिश द डायग्राम, इस तरह का आपका डायग्राम बन जाएगा, स्ट्रक्चर ऑफ रूट हेयर। अगेन जो ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपको explain three functions of free antibodies produce by B lymphocytes. तो बी लाइम्फोसाइट्स के द्वारा जो आपको कौन कौन से, तो एग्लूटिनेशन हो जाता है आपका, ऑस्पोनेशन हो जाता है और न्यूट्रलाइजेशन हो जाता है, तीनों हो जाते हैं एंटीबॉडीज। तो ये तीनों के तीनों आपको बता देने हैं, क्लियर। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। Following are the diagrams of entry of pollen tube into ovule, identify A type and B type क्या है इसमें। ए जो हो जाएगा चैलेजोजामी हो जाएगा और मियोसोजामी हो जाएगा, ए और बी के हम नाम लिख देंगे। और इसी में लिखा है give any four points of significance of double fertilization, तो ये भी हमें बताना है सिग्निफिकेंस ऑफ बडर डबल फर्टिलाइजेशन के सिग्निफिकेंस क्या है, एनी फोर बताने हैं। तो पहले ए और बी के नाम लिख दीजिए, तो ए और बी के नाम तो आप इस तरह से लिख देंगे, ठीक है, ए और बी। और बी पार्ट जो है फोर पॉइंट्स देते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ डबल फर्टिलाइजेशन के, तो फोर पॉइंट्स में जो है आप बता देंगे, तो ये फोर पॉइंट्स आप नोटिस करिए, ठीक है। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन 26 नंबर में ए बी सी तीन पार्ट आपसे पूछे गए हैं, नेम करना है hormone which responsible for apical dominance. Apical dominance के लिए जो हार्मोन आपका रिस्पॉन्सिबल है वो कौन सा है ये आपको बताना है। वो ऑक्सीन होता है, आपको याद होगा। और a farmer wants to remove road level weeds from the jowar plantation in his field, suggest any plant hormone to remove such weeds. तो यहाँ पे टू कॉमा फोर डी, जिसको हम क्या बोलते हैं, डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड, उसका यूज़ कर लेगा ये। और साइटोकाइनिन के जो है हमें एप्लीकेशंस टू बताने हैं, तो कोई भी टू एप्लीकेशंस बता सकते हैं। फर्स्ट पार्ट जो है रिस्पॉन्सिबल होता है ऑक्सिन, तो उसका हमारा नाम लिख देना है, तो हमारा जो हो जाएगा ऑक्सिन, ठीक है, ये रहा ऑक्सिन। इसमें बी पार्ट है, फार्मर अगर रिमूव करना चाहता है वीड्स को ज्वार प्लांटेशन में से या अपने फील्ड में से, तो हमारा जो है वो ले लेगा टू फोर डी, यानी कि two four dichlorophenoxy acetic acid, ठीक है। और जो आपका थर्ड पार्ट प्लांट पार्ट है, मेंशन करना है two application of cytokinin. Cytokinin के दो एप्लीकेशंस कौन कौन से मेंशन कर सकते हैं, तो ये दो एप्लीकेशंस आप मेंशन कर दीजिए। सेक्शन डी की शुरुआत करते हैं। सेक्शन डी में जो है आपको ओनली थ्री क्वेश्चंस ही करने होंगे। सेक्शन डी में आपको अंतिम सेक्शन है, इसमें आपको थ्री ही क्वेश्चन करने होते हैं और ये थ्री क्वेश्चन जो है फोर मार्क्स कैरी करेंगे। Three questions gives you four marks equals to twelve marks, ठीक है। तो यहाँ पर आपको 27 से 31 नंबर तक क्वेश्चन मिलेंगे, 27, 28, 29, 30, 31, पांच क्वेश्चन में से आपको केवल तीन क्वेश्चन करने हैं। 27, 28, 29, then 30 and 31।
You have five options and you have to write answers of three questions, ठीक है। तो फाइव ऑप्शंस मिलेंगे, उसमें से आपको तीन के ही लिखने हैं और छोटे छोटे पार्ट्स में ही आपके टुकड़े में आएगा। व्हाट इज़ ब्लड प्रेशर हो जाएगा, ठीक है। फिर इसमें पूछा गया है कौन से इंस्ट्रूमेंट से ब्लड प्रेशर को मापा जाता है और डिफरेंस आपको करना है आर्टरी और वेन में, reference with lumen and thickness of wall में। सबसे पहले आप जो है फर्स्ट पार्ट का ब्लड प्रेशर के बारे में बता देंगे, तो ब्लड प्रेशर क्या होता है ये आपका आंसर हो जाएगा। The pressure exerted by the blood on the wall of the blood vessel is called blood pressure. और आप जो स्फिग्नोग्राफी जो होता है आपका, सॉरी साइग्नोमैनोमीटर जो होता है, ये हमारा जो है ब्लड प्रेशर मापने के लिए आपने देखा होगा कई लोग जो है पंप मारते हैं हाथ में पट्टी बांध करके, डॉक्टर के पास आपने कभी देखा होगा। और इसके बाद जो है डिफ्रेंशिएट करना है आर्टरी और वेन में, तो इसको भी हम टेबुलर फॉर्म में बनाएंगे, ठीक है। इस तरह से आपका ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो अट्ठाईसवां क्वेश्चन, इसकी बात करते हैं। Describe any adaptation in anemophilous flower और mention any one example of the flower. Describe any three adaptation in hydrophilous flowers, mention करना इसका भी एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल्स मेंशन कर देते हैं, ख़त्म करते हैं कहानी को, ठीक है। एडेप्टेशन पहले की बात करें ए पार्ट की, तो हम बता देंगे एग्जाम्पल इसका मेज हो जाएगा। एडेप्टेशन दूसरे टाइप की बात करेंगे तो उसका भी हम आंसर दे देंगे, उसका एग्जाम्पल जो है वो हो जाएगा वालीसेनेरिया। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें देखिए, what is polymerase chain reaction, PCR सीधा सीधा पूछ लिया। Describe three steps involve in mechanism of PCR, तीनों मैकेनिज्म को हमें एक्सप्लेन कर देना है, डायग्राम बना देंगे तो बहुत बेहतर है। सबसे पहले हम पीसीआर का डिफाइन कर देते हैं, पीसीआर क्या होता है, तो ये जो है आपका डिवाइस यूज होता है क्लोनिंग और जीन मल्टीप्लिकेशन के लिए इन विट्रो में, है ना। इसके अलावा जो है डिस्क्राइब थ्री स्टेप्स करने हैं, तो स्टेप्स जो है आप इस तरह से बता देंगे। पहला जो आपका बी पार्ट इसमें इस मैकेनिज्म पीसीआर का जो इन्वॉल्व होता है स्टेप्स में वो हमें बताने हैं। तो इसमें फर्स्ट जो पार्ट हो जाता है, फर्स्ट पार्ट जो है फर्स्ट स्टेप बोलेंगे हम डीन्यूट्रेशन, ठीक है। और सेकंड स्टेप में क्या हो जाएगा, सेकंड स्टेप में जो आपका आ जाएगा वो आ जाएगा एनीलिंग। और थर्ड स्टेप में क्या हो जाएगा, प्राइमरी एक्सेशन या फिर पॉलीमराइजेशन। तो ये आपका थर्ड स्टेप हो जाएगा। और इसके बाद अगर आपको थोड़ा बहुत याद रहता है तो ये कलरफुल नहीं करना है, हम तो कलरफुल इसलिए आपका डायग्राम ऐसा ही है। बाकी आप इसमें पेंसिल से कलर कर देंगे, एक बॉक्स को छोड़ देंगे, एक बॉक्स को कर देंगे। जैसे इस बॉक्स को आपने पेंसिल से कर देना है इस तरह से, ठीक है। ये बॉक्स कर दिया आपने और इसको छोड़ देना है। फिर आप दूसरे बॉक्स को इधर कर दीजिए, नीचे वाले को कलर, और फिर ऊपर वाले को छोड़ दीजिए, फिर ऊपर वाले को कर दीजिए, नीचे वाले को छोड़ दीजिए। ये मतलब आपको ऊपर bottom top bottom top bottom करते जाना है, तो इस तरह का ये डायग्राम बन जाएगा। केवल आपको नाम याद रखने हैं, ये जो स्टेप्स हैं इनको याद रखना बहुत ज़रूरी है, यही आपको जो है नंबर देते हैं, ठीक है। बाकी आपको ये डायग्राम इस तरह से बना देना है, तो डायग्राम तो आपके बुक में भी है, आप रेफर कर सकते हैं। अब जो है आपका thirty number second last question, give any four significances of fertilization in human.
ये आपको बताना है। Mention the name of any two organs each derived from ectoderm and mesoderm. अब जो है आप यहाँ तक पहुँच चुके हैं और कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा लेट ज्वाइन हुए होंगे तो मैं बता दूँ आपको कि आप जो है अपने पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। केमिस्ट्री का पीडीएफ अवेलेबल है आपका 2023 का, और साथ ही साथ विद सॉल्यूशन, जैसा कि आपने ये सॉल्यूशन देखा, कंप्लीट पीडीएफ जो आपको मिल जाएगी। और आपका फिजिक्स का जो क्वेश्चन पेपर है उसका भी कंप्लीट सॉल्यूशन है। आप 2022 का भी केमिस्ट्री, बायो और फिजिक्स का ले सकते हैं, वो भी सॉल्यूशन जो है आपको कंप्लीट मिल जाएगा जिस तरह से आप वीडियो देख रहे हैं। और जैसा मैं बता चुका हूँ आपको जी पे या फ़ोन पे करना होगा, ठीक है। जी पे या फ़ोन पे आप कर सकते हैं, दोनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आपको फिफ्टी रुपीज़ पर ईच सब्जेक्ट का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आपको करना होगा फिफ्टी रुपीज़ ईच सब्जेक्ट। और जो है आप व्हाट्सएप कर देंगे स्क्रीनशॉट को, और व्हाट्सएप नंबर और जो जी पे और फ़ोन पे करना है वो भी नंबर सेम ही है, eight four six nine zero double two five six. इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना है जब आप स्क्रीनशॉट लेंगे पेमेंट का, सब्जेक्ट मेंशन कर देंगे। तो जी पे फ़ोन पे करिए आप फिफ्टी रुपीज़ का, और व्हाट्सएप कर दीजिए इस पर स्क्रीनशॉट को, और आपका जो पीडीएफ है वो इस फॉर्म में जैसा आप देख रहे हैं इस तरह का ही पीडीएफ आपको मिलेगा। जैसा कि कंप्लीट आप देख रहे हैं ये पीडीएफ जिस तरह से आंसर्स दिए गए हैं ये आपको एज एज इट इज़ मिलेंगे, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। अब बात करते हैं इसके दोनों के क्वेश्चंस के आंसर्स के। तो सिग्निफिकेंस क्या होता है आपका फर्टिलाइजेशन ह्यूमन में, ठीक है। इसके अलावा जो है मेंशन करना है name of any two organs each derive from ectoderm and mesoderm. तो यहाँ पर आपको बता देना है टू ऑर्गन्स के बारे में, तो ये स्किन, नर्वस सिस्टम और आपका जो है हार्ट एंड किडनीज। नेक्स्ट जो है आपको give any two functions of cerebellum का बताना है, राइट करना है name any four motor cranial nerves with their appropriate serial number. अच्छा, सीरियल नंबर टेबल बनाना पड़ेगा आपको। और which hormones stimulates liver for glycogenesis and glucogenesis, ठीक है। तो यहाँ पर हमको बताना है कौन कौन से हार्मोन हैं इसमें आते हैं। तो हार्मोन्स तो आपको पता ही है, इंसुलिन जो है उस वो ग्लाइकोजेनेसिस में आता है और ग्लूकागोन जो है वो आपका ग्लूकोजेनेसिस में आता है। तो यहाँ पर तो हमारा आंसर इसी का सीधा सीधा होता है। और यहाँ पर फोर मोटर कार्नियल नर्व्सेस जो हमें बताने हैं सीरियल नंबर के हिसाब से, तो ऑक्टोमोटर हो जाएगा, पैथेनिक हो जाएगा, ठीक है, ये सारे हो जाएंगे हमारे। तो चलिए इसका फर्स्ट का आंसर देख लेते हैं फंक्शन में।
फंक्शन ऑफ सेरिबेलम ये आप लिख देंगे। Four motor cranial nerves with their appropriate serial number, तो ये हमारा चार्ट हो जाएगा सीरियल नंबर का इसमें क्रेनियल नर्व का। और जो नेक्स्ट लास्ट पार्ट है इसमें पूछा गया है हार्मोन सिमुलेट लीवर के जो होता है लीवर में, एक आपका ग्लाइकोजेनेसिस से होता है और एक ग्लूकोजेनेसिस से होता है। तो ग्लाइकोजेनेसिस से मैंने बताया था इंसुलिन हो गया आपका, और ग्लूकोजेनेसिस से हो ग्लूकागोन हो गया। तो ये आपका आंसर हो गया। इस तरह से आपने जो है पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन देखा बायोलॉजी का। इसी तरह से फिजिक्स का है, इसी तरह से केमिस्ट्री का है, फुल रिटर्न सॉल्यूशंस हैं। आप इसको पढ़ेंगे अच्छे तरीके से, अपने आप को तैयार करेंगे। ज़्यादा आपको बहुत ज़्यादा बोर्ड नहीं लिखना है, बहुत ही कम लिखना है, शॉर्ट में लिखना है, सब कुछ सोच समझ के लिखना है। तो ये क्वेश्चंस पेपर्स आप जो है with solutions at the minimum cost fifty rupees, PhonePe और जी पे, वीडियोस फ्री हैं, वीडियोस के माध्यम से भी आप अपना काम चला सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी है, आपको अगर चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने कहा था कि सर हमें पीडीएफ भी चाहिए, तो जैसे हमने संस्था से बात करी कि पीडीएफ आपको अवेलेबल कराया जाएगा एट कॉस्ट, और हमने ये सारा का सारा आपको बता दिया है। वीडियो के स्टार्टिंग में सारा मैसेज दे दिया गया है, बीच में भी दे दिया गया है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपने बेहतरीन सीखा होगा। Thank you very much, have a good day, और वेट करिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thank you once again.